अब इन सबको हमें क्या करना है, जोड़ देना है, यानी कि प्लस कर देना। देखिए 500 और 500 और 500, 1500। Hello friends, welcome to Gamdar Edu. जैसे कि आप देख रहे हैं, आज आपके सामने एक और नई वीडियो लेकर आया हूं। इस वीडियो में आप सीखने वाले हैं चक्रवृद्धि ब्याज कैसे निकालें। ठीक है, चक्रवृद्धि ब्याज आप इस वीडियो में सीखने वाले हैं। ठीक है, आप देख पा रहे हैं आपके सामने दो क्वेश्चन लिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर पहला और क्वेश्चन नंबर दूसरा। ठीक है, दोनों माध्यम से होगा, यानी कि हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम से होगा। ठीक है, यानी दोनों मीडियम से। तो चलिए देखते हैं, पहले क्वेश्चन को हम रीड कर लेते हैं, क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है। सबसे पहले बात बताना चाहूंगा फ्रेंड्स, इसमें दो वर्ष का है, ठीक है, और इसमें तीन वर्ष का है। यानी कि पहले क्वेश्चन में दो वर्ष का निकालना हमें चक्रवृद्धि ब्याज, और सेकंड क्वेश्चन में यानी कि दूसरे क्वेश्चन में निकालना हमें तीन वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा। तो चलिए क्वेश्चन को रीड कर लेते हैं। मूलधन यानी कि प्रिंसिपल हमारा पांच हजार रुपए है, ठीक है, दर यानी कि रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है हमारा दस परसेंट है, और समय, समय का मतलब टी, ठीक है, यानी कि टाइम, टाइम जो है हमारा दो वर्ष का है, तो चक्रवृद्धि ब्याज बताओ। ठीक है, सिंपल पूछ लिया, यानी कि CI compound interest पूछ लिया। ठीक है, then second question देखते हैं हम। मूलधन हमारा कितना है पांच हजार, यानी कि पी हमारा पांच हजार, दर यानी कि रेट, रेट ऑफ इंटरेस्ट हमारा कितना है दस परसेंट है, ठीक है, और समय यानी कि टाइम, टाइम हमारा तीन वर्ष का है, तो चक्रवृद्धि ब्याज बताओ, यानी कि दोनों में CI पूछा है। तो चलिए वीडियो में आप बने रहना, मैं गारंटी से कहता हूं ये जो वीडियो होने वाला है यानी कि क्वेश्चन हम निकालेंगे या पांच या पंद्रह सेकंड में आप इसका आंसर निकाल सकते हैं, बस आपको प्रैक्टिस की जरूरत है। ठीक है, बहुत ही ज्यादा शार्ट ट्रिक होने वाला है और मैं आपको गारंटी से कह सकता हूं, आप इस वीडियो को देखो, अगर शार्ट ट्रिक ना हो तो फिर आप वीडियो में कमेंट करके बताना। ठीक है, तो देखिए आपको करना क्या है। ठीक है, सिंपल सी बात है, यहाँ पे सबसे पहले आपको यहाँ पे ढूंढना है। देखिए आपका मूलधन यानी कि प्रिंसिपल मिल गया आपको पांच हजार रुपए है। ठीक है, रेट ऑफ इंटरेस्ट जो इंटरेस्ट है वो कितना है दस परसेंट है। ठीक है, और टाइम भी आपको मिल गया दो वर्ष का है। तो करना क्या है आपको क्वेश्चन निकालने से पहले, सबसे पहले अगर आप जैसे ही चक्रवृद्धि ब्याज निकाल रहे हैं, ठीक है, यानी कि आपको निकालना क्या है, चक्रवृद्धि ब्याज पूछा है तो आप लिख लेंगे CI। ठीक है, CI बराबर आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको निकाल लेना है पांच हजार का दस परसेंट। ठीक है, पांच हजार का दस परसेंट कितना होगा फ्रेंड्स, ठीक है, पांच हजार का दस परसेंट दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, यानी कि हो जाएगा आपका पांच सौ रुपये। ठीक है, तो पांच हजार का दस परसेंट हो गया आपका पांच सौ रुपये। ठीक, यहाँ तक आपने निकाल लिया। और आपको शार्ट ट्रिक है, आप कुछ नहीं करना आपको। ठीक है, दो वर्ष का पूछा ना, यहाँ पे क्या पूछा है, दो वर्ष का। ठीक है, यानी कि दो ईयर, टू ईयर का पूछा है, दो वर्ष का, तो आपको कुछ नहीं लिखना है, यहाँ पे एक बार पांच सौ रुपये लिख लेना है। ठीक है, और फिर उसी के नीचे एक बार पांच सौ रुपये लिख लेना है। लिख लिया आपने, जितने वर्ष का पूछ लिया यहाँ पे दो वर्ष का, तो दो बार आपने पांच सौ रुपये लिख लिया। ठीक है, क्यों लिखा हमने पांच सौ रुपये, जो हमारा इंटरेस्ट आया यानी कि ब्याज, यानी कि दस परसेंट जो हमारा ब्याज आया उसी को हमने दो बार लिख लिया, क्योंकि हमने हमारा दो वर्ष का पूछा है। देखिए यहाँ तक तो आपका आ गया। अब हमें क्या करना है, पांच सौ का हमें दस परसेंट निकाल लेना है। ठीक है, पांच सौ का जब दस परसेंट निकालेंगे तो देखिए नीचे जीरो लगा देंगे परसेंटेज के लिए, दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, और ये दस को अगर पांच से हम गुना करेंगे तो हमारा हो जाएगा पचास। ठीक है, तो इसको हम कर देंगे पचास प्लस में। ठीक है, अब इन तीनों को हम कर देंगे, जोड़ देंगे, इन दोनों तीनों को क्या करेंगे, प्लस कर देंगे, यानी कि जोड़ देंगे, ठीक है। तो देखिए 500 और 500 कितना हो गया, 1000, और ये 50 कितना हो गया, यानी कि 1050, ठीक है। आपका जो आंसर आया चक्रवृद्धि ब्याज दो वर्ष का तो 1050 रुपया आ गया, ठीक है। ये आपका CI आ गया, CI कितना हो गया फ्रेंड्स आपका 1050 रुपये, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब जो क्वेश्चन नंबर आपका सेकंड है, यानी क्वेश्चन नंबर दूसरा, अभी क्वेश्चन लिखा हुआ था वहां से भी आप देख सकते हो, और यहाँ पे मैंने मेन मेन बातें लिख दी, ठीक है, जो दिया हुआ, जैसे मूलधन दिया हुआ आपका 5000, दर आपका दिया 10% और समय दिया आपका 3 वर्ष, यानी कि 3 साल के लिए निकालना है। हमें क्या निकालना है, चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है, ठीक है। तो इसका भी तरीका बहुत सिंपल है। तो अभी आपने देखा था 5000 का जो 10% था वो 500 रुपये आया, ठीक है। तो आपको करना कुछ नहीं है, सिर्फ आपको ये मूलधन वाले राशि को आपको ऐसा लिख लेना है, ठीक है। आपने लिख लिया। अब आपको क्या करना है, इधर 3 लाइन खींच देनी है ऐसे करके, ठीक है, ऐसे करके खींच दीजिए, चाहे आप 3 से कर दीजिए। तो देखिए इसका अगर हम 10% निकालेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, 500। अभी आपको बताया था कि 5000 का 10% 500 आता है, ठीक है। तो हमने निकाल दिया 500। अब इसका हम 10% निकालेंगे 5000 का, तो इस ये भी हो जाएगा 500, ठीक है। और यहाँ पे भी कितना हो जाएगा 500, ठीक है, क्योंकि हम 3 वर्ष का निकाल रहे हैं इसलिए हम 3 वाला तरीका ले रहे हैं, ठीक है। तो हमने ले लिया 500 500 करके लिख दिया। अब हमें क्या करना है, इस 500 का भी 10% निकालना है, ठीक है। तो इस 500 का अगर 10% निकालेंगे तो हमारा हो जाएगा 50, ठीक है। और यहाँ पे भी लिख देंगे 50, ठीक है। इस 500 का 10% निकाला है तो यहाँ पे भी 50 आ जाएगा और यहाँ पे भी 50 आ जाएगा। अब ये हो गया हमारा खत्म, ठीक है। अब देखिए इस 500 का 10% निकालेंगे तो हम कितना आ जाएगा, तो हमारा 50 आ जाएगा, ठीक है। इस 500 का हमने 10% निकाला तो हमारा 50 आ गया, और इस 50 का 10% निकाला हमारा तो 5 आ गया, ठीक। अब इन सबको हमें क्या करना है, जोड़ देना है, यानी कि प्लस कर देना। देखिए 500 और 500 और 500 1500, ठीक है। और ये 50 और 50 100, 1500 1600 और ये 55, ठीक है। तो 1655 जो आपका आंसर आया वो कितना आया, 1655, ठीक है। यही आपका चक्रवृद्धि ब्याज आ गया 3 साल का, ठीक है। कितना सिंपल था फ्रेंड्स, ठीक है। I hope video आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। और अगर आप चैनल पे नए व्यूअर्स हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।